Hello everyone, welcome back to our channel Kashmir Food Fusion. Click on the subscribe button here to subscribe to our channel and press the bell icon button to remain updated. आज हम आपको दिखाएंगे आप घर पे dhaniwal korma कैसे बना सकते हैं। ये wazwaan Style Dhaniwal Korma हमने आपके लिए बनाया है। हमने इसे पहले भी एक बार दिखाया है मगर वो इंग्लिश में है और अब रिक्वेस्ट पे पब्लिक की हमें उर्दू में दिखा रहे हैं। और इसमें एक स्पेशलिटी हमने ऐड की है, एक स्पेशल इंग्रेडिएंट, तो आप ये ज़रूर बनाएगा। यहाँ पे हमने यूज़ किया है मटन या मांस वन एंड हाफ के जी, डेढ़ किलो, कर्ड दही एक के जी, जाम दूध आठ किलो, मस्टर्ड ऑयल या कशुर तेल, इसमें हम कुकिंग करेंगे इसकी। फिर हमने यूज़ किया है फ्रेश कोरिएंडर लीव्स, दानवल या धनिया, ये देखिए। हमने लिया है एक मीडियम साइज़ अनियन या गंड। फिर लिया है हमने देसी घी, घी, टर्मरिक, लेदर, क्लोव्स, रौंग, इसमें बहुत सारे यूज़ होंगे, ब्लैक कार्डमम, बुडल, फिर ग्रीन कार्डमम, निचल, ये भी इसमें बहुत सारे यूज़ होंगे, सिनेमन स्टिक या दालचीन, फिर जिंजर पाउडर, शौंठ। फिर हमने यूज़ किया है इसमें गार्लिक का पेस्ट दगित रोहन, आप सीधे गार्लिक ले भी ले सकते हैं, सॉल्ट, नून। सबसे पहले प्रेशर कुकर में पानी लेंगे आप और उसमें डाल देंगे वॉश किया हुआ मटन मांस। फिर इसको लिड ऊपर रख देंगे कोई भी, ताकि इसका जो है ऊपर आ जाए उबाल आने से। ये देखिए एक बॉल आने के बाद इसका सारा ऊपर आता है। फिर आपके रिमूव करेंगे, इसमें सारा जो इसमें होता है इसका ऊपर आ जाता है बॉयल आने के बाद। तो ये रिमूव करने के बाद मटन जो है वो आप इजीली कुक कर सकते हैं। जब भी आप घर पे कोई भी मटन डिश बनाएं, ट्राई टू रिमूव this, उससे फिर आपको टेस्ट भी आएगा अच्छा मटन डिश में और क्लीन भी होगी। अब हमने ये रिमूव कर दिया है इसका, तो अब हम इसमें डाल देंगे सॉल्ट या नून, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट करेंगे वो। और हम डाल देंगे इसमें गार्लिक का पेस्ट एक बड़ी चम्मच। आप गार्लिक क्लोव्स भी डाल सकते हैं जो घर पे होता है रोहन। अब इसको प्रेशर कुकर की लिड क्लोज़ करेंगे और दो विसल्स तक हम वेट करेंगे, कुक करेंगे इसको। यहाँ से हमने लिया है दही एक पैन में और उसमें डाल देंगे हम एक अंडा, ताकि इसमें कर्डलिंग ना हो, दही फट ना जाए। अब इसको विस्क करेंगे और इसको स्टर करते रहेंगे जब तक ना इसमें उबाल आए दही में। पहले बॉयल तक आपको केयरफुली रहना चाहिए इसमें, उसके बाद इट्स ओके, आप स्टर अगर भी नहीं करेंगे then it's fine. ये देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब बाकी स्पाइसेस इसमें ऐड होंगे। यहाँ पे हम डाल रहे हैं पहले घी, घी हाफ कप, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। टर्मरिक हाफ़ टेबल स्पून आधी बड़ी चम्मच, जिंजर हाफ़ टेबल स्पून आधी बड़ी चम्मच, फिर दालचीनी स्टिक एक, छोटी इलायची सात आठ, लौंग चार पाँच, बड़ी इलायची एक। अच्छे से मिक्स करेंगे आप सारे स्पाइसेस को कर्ड में। हमें अब रिड्यूस करना है जो ये दही है, इसको पानी एब्जॉर्ब होना चाहिए इसका और ये रिड्यूस हो जाएगी। ये देखिए अब जाएगा इसमें ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट हमने इसमें डाल दिया है फाइनली चॉप्ड अनियन हाफ। बहुत इंपॉर्टेंट है, स्किप नहीं करेंगे। फ्राई नहीं किया है, ये सीधे हैं न्यूली गंड, बहुत फाइन चॉप करना है, वो डाल देना है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। अब हम लेंगे मस्टर्ड ऑयल एक पैन में और वेट करेंगे जब तक उसको स्मोक लीव होगी और गर्म हो जाएगा। और इसमें अब डाल देंगे जो हमारा बाकी हाफ था अनियन, वो ये भी फाइनली चॉप्ड है लेकिन उतना नहीं, इसको हम फ्राई करेंगे अच्छे से। तो हाफ अनियन हमने डाल दिया था इसमें पहले ही, बहुत फाइन चॉप करके, फ्राई करने के बगैर न्यूली गंड हाफ, और बाकी को हमने फ्राई किया है मस्टर्ड ऑयल पे और अब वो भी ऐड कर देंगे हम इसमें। ये देखिए तड़के की तरह। तो दो विसल्स के बाद तकरीबन हम अपने प्रेशर कुकर की लिड खोल देंगे। मटन स्टॉक जो है माजरस वो स्ट्रेन करेंगे और जो मीट के पीसेस हैं वो सेपरेट रखेंगे। ये देखिए मटन को यहाँ पे आप वॉश कर सकते हैं ठंडे पानी के साथ ताकि फर्दर कुकिंग ना हो इसमें, इसको और क्लीन हो जाए फर्दर। और हम इसमें डाल देंगे अब मटन स्टॉक, मटन वॉश करके जो हमने अभी रखा था, हम अब इस दही में उसको और कुक करेंगे। ये देखिए तो आपने इसको जब विसल ओपन की, फिर स्ट्रेन किया और वॉश किया मीट को। मटन स्टॉक नहीं फेंकना है उस स्टेज पे, सिर्फ मीट को आप ठंडे पानी से वॉश करेंगे। फिर आप डाल देंगे वो इस दही में, थोड़ा सा इसको इसके साथ फ्राई करेंगे और फिर डाल देंगे यही मटन स्टॉक माज रस जो अभी रखा था हमने सेपरेट करके, यही डाल देंगे इसमें। और फिर डाल देंगे इसमें फ्रेश कोरिएंडर लीव्स या दानवल। अच्छे से मिक्स करेंगे इन सबको। यहाँ पे आप नमक एडजस्ट कर सकते हैं, तो हम थोड़ा सा सॉल्ट और एडजस्ट कर रहे हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर इसके बाद हम इसको लिड कवर करके कुक करेंगे।
हम तब तक कुक करेंगे जब तक ये करी रिड्यूस ना हो जाए और मटन पूरा फाइन हंड्रेड परसेंट तक ना कुक हो जाए। तो ये देखिए हम चेक करेंगे कि ये सॉफ्ट हो गया है या नहीं मीट। और अगर मीट सॉफ्ट हो गया है, दही भी बन चुकी है, कोरमा भी बन चुका है, तो आप ये ज़रूर बनाइएगा dhaniwal korma इस तरीके से। और डोंट फॉरगेट टू ऐड जो हमने इसमें डाल दिया है अनियन न्यूली गंडा आधा चॉप करके। और ये रेसिपी ट्राई करके हमें ज़रूर अपना फीडबैक सेंड कीजिएगा हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पे।